हेलो गाइस, वेलकम तो आवर चैनल इसकी जर्मनी में असेंबली होती है RS5 का टू डोर कूपे मॉडल भी आता था इंडिया में बट उससे डिसकंटिन्यू कर दिया गया है एकाउस्टिक विंडशील्ड ग्लास है RS स्पेसिफिक बंपर्स है RS स्पोर्ट सस्पेंशन है डैनमिक हैंडलिंग के लिए बेंटेगा और पॉर्श के एंडी बने फ्रंट सेंसर सेंट और यह सिंगल फ्रेम ग्लॉसी ब्लाइक आरे स्पेसिफिक अनीकॉम ग्रिल RS5 की बैजिंग आउडी का लोगो और यह है मैट्रिक्स लेडी हैडलैंप डैनमिक टर्ण सिगनल वाशर और डियारल के साथ वाइपर्स सं रूफ है शाक फिन एंटेना 4.8 मिटर लेंथ है 1.4 मिटर हाइट है और लगबग 1800 केजी कर्ब वेट है RS5 का हीट इंस्यूलेटिंग ग्लास है फैंडर्स पे RS5 की बैजिंग साइड स्कुर्टिंग पावर एजस्टिबल पावर फोल्डिंग और टो डिमिंग हीटेड आउट साइब मिरर्स है मैमोरी और टर्न इंडिकेटर के साथ और यह है 90 मिच के 10 स्पोक स्टार स्टाइल अलॉई वील आगे और पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे एंटी थेफ्ट वील बोल्ड्स है आरेस ब्रेक्स है और यहां से ब्रेंगे पेट्रोल सूपर प्लस 98 ग्रेट पेट्रोल यूज़ करती है आरेस वाइव यह सोनोमा ग्रीन कलर आप देख रहे हैं ग्रे, ब्लू, वाइट, ब्लैक और रेड कलर का भी ऑप्शन है आरेस स्पेसिफिक रियर डिफ्यूजर है हाइड्रालिक टॉक कनवर्टर है लॉक अप क्लच के साथ एट अल्टरसोनिक सेंसर के साथ पार्किंग एसिस्टेंस प्लस है ट्यूबिलर एंटी रोल बार के साथ आगे पीछे फाइव लिंक एकसल मिलेंगे और ड्राइव सेलेक्ट है दो आरेस मोड के साथ एग्रेस स्टाइलिंग, परफॉर्मेंस और लग्शिरी का मिक्स है आरेस फाइव रियर सेंसर्स है आरेस एक्सार्स सिस्टम है रिफ्लेक्टर आओडी का लोगो रियर कैमरा आरेस फाइव की बैजिंग और यह हैं एलेडी कॉम्बिनेशन टेल लैम्प डैनेमिक टर्न सिगनल के साथ लेब स्पोईलर क्वात्रो पर्मनेंट टोल वील ड्राइ सिस्टम है सेल्फ लॉकिंग सेंटर डिफ्रेंशिल के साथ जो ड्राइविंग कंडिशन के साथ से आगे पीछे एक्सेल्स में पावर डिलेवरी अप्टिमाइज करेगा बहतरी इंट्रक्शन के लिए सेफटी के अंदर सिक्सेयर बैग्स, ABS, EBD, एलेक्ट्रोनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल, ब्रेक बूस्टर, हाइड्रालिक ब्रेक असिस्टम, रियर व्यू कैमरा, होल्ड असिस्ट, एलेक्ट्रोनिक इमोबिलाइजर, सीट वेल्ड रिमाइंडर और आयस ओफेक्स, चाल्ड सीट मांटिंग जैसे फीचर्स मिलेंगे। एवरी डेय यूजिबिलीटी के लिए डिजाइन की है आओडी ने RS5, इसकी एरवडानमेक रफाइल को आप्टिमाइस करती है, फोर डोर रूफ लाइन, इससे नीचे आने वाली ओडी S5 की होगी 354 होस्पावर, और इस RS5 मॉडल की है 450 होस्पावर, तो की से ही आटोमाटिक ओपन हो जाएगा बूट, और यहाँ आपको मिलेगी 465 लिटर की बूट स्पेस, रियर सीट्स फॉल करने पर ट्रॉयल 80 लिटर की स्पेस बन जाएगी, साइड में पॉकेट, लाइट है, यहाँ पर पॉकेट, फ्यूज बॉक्स, लाइट है, हुक्स है, और यह स्पेस सेविंग स्पेर वील, लाइट है, और वन टाच से ही क्लोज जाएगा बूट, आएए पीशे का पैसेंजर साइड डॉर खोल कर देखते हैं, बैंग अलोस्टन 3D साउंड सिस्टम मिलेगा रस 5 में, फ्रेमलेस डॉर्स है, अलिमूनियम रे सेंथर साइड ट्रिम है, पार विंडो का बटन, बाटर होल्डर कासी स्पेस, स्पीकर, बी एंडो स्पीकर, और ये है ब्लैक ग्रेय अलकेंटारा लेधर कॉंबिनेशन अपास्ट्री, तीन एड्जस्टेबल हैड रेस्ट है, सीट के पीछे पॉकेट्स में लेंगी, ब्लैक फैबरिक हेडलाइनर और सन रूफ है, अलकेंटारा पॉस्ट्री, और ये आम रेस्ट, यहाँ पर थोड़ी स्पेस, दो ग्लास होल्डर्स है, और नीचे 12 वोल्ट का पॉर्ट, AC की कंट्रोल्स, दो AC वेंट है, और आसे इतना है डैश्पॉर्ट, फ्लाइट बॉटम स्टेरिंग है, डैश्पॉर्ट पे भी अलुमिनियम ट्रिम है, सीट बेल्ट होक, हैंडल बार, दो रेडिंग लाइट्स है, पिलर स्पेस्पीकर, फॉल्डेबल सीट्स हैं, आएए ड्राइवर साइट दोर खोल कर देखते हैं, ओडी स्पॉर्ट एलिएटी डोर प्रोजेक्शन है, और ये पाउर विंडू के कंट्रोल्स, ओवार वियम के कंट्रोल्स, अलुमिनियम ट्रिम, दो मेमोरी सीट के फंक्शन्स हैं, स्पीकर्स, काफी स्पेस, बूट खोलने का बटन, रस पाइव की स्कफ प्लेट, आगे पाउर एड़ेस्टिवल स्पोर्ट सीट्स प्लस है, नुमेटिकली एड़ेस्टिवल लंबर सपोर्ट, मेमोरी और मसाज फंक्शन के साथ, सीट्स पे आर एस की इंबॉसिंग है, इलेक्ट्रो मिकैनिकल स्टेरिंग है, स्पीड डिपेंडेंट्ट पाउर एसिस्टेंस के साथ, स्टेनलेस टील पैडल्स है, बॉनेट खोलने का लीवर, थोड़ी स्पेस ट्राइवर के लिए, लाइट के कंट्रोल्स है, स्लाइडिंग आम रेस्ट है, इसके अंदर भी काफी स्पेस है, फास्ट चारजिंग पोर्ट है, और यह लाइटर, यह की रखने के लिए स्पेस, वॉल्यूम कंट्रोलर, और एलेक्ट्रिक पार्गिंग ब्रेक, आटो होल का बटन, और यह है एट स्पीड टिप्ट्रोनिक आटोमेटिक ट्रांस्मिशन, यह थोड़ी स्पेस, दो ग्लास होल्डर्स है, एश्ट्रे कैन, एंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, यूस्वी पोर्ट, 12 वोल्ट का पोर्ट, और यह आटी ड्राइ सेलेक्ट, आटो स्टार्ट स्टॉप, ट्रेक्शन कंट्रोल, पार्किंग एसिस्टेंस, स्क्रीन ओफ कंकवर्टन, और यह है थी जोन आटोमेटिक क्लामेट कंट्रोल एसी, डिजिटल डिस्प्ले के साब, दो एसी वेंट्स, और यह है अमेमाई इंफोटेंबंट, सपोर्ट करेगा एसम, रेडियो, एपल कार प्ले, अंडॉड आटो, ब्लुटूथ, नविगेशन, टेलिफोन, इन नविगेशन, यदिध रीजिए रिजिए आटो, धन्यमिक राइब मोड्स, रियर्स मोनिटर, जीवर्स, एफिएंची एस्ट, सीट कंट्रोल्स, एसी सेटिंग, लाइच और विजिए, पार्किं असिस्टेंग, ड्रिवर असिस्ट, सेटिंग और सर्विस, ये स्टेंग, ये सेटिंग, असिस्टेंग, असिस्टेंग, ब्रिवर्इघ्न, लाइज और केप़ोर्ण, आटिंग, system maintenance connection settings entertainment settings navigation settings users rear camera display विशानदा डैश्पूर्ट के फिनिश डैश्पूर्ट पे स्पीकर्स है पिलर्स पे भी स्पीकर्स है को आत्रो परमनेंट ओल वी ड्राइव की बैजिंग lockable glow box है लाइट के साथ और ये passenger side vanity mirror लाइट के साथ frameless auto dimming rear view mirror reading lights है और ये है panoramic glass sunroof और ये driver side vanity mirror light के साथ और ये है leather wrapped three spoke multifunction plus steering heating के साथ RS की बैजिंग Audi का logo instrument cluster के controls ये phone volume RS mode और voice control stylish paddle shifters है wiper के controls light के controls ये cruise control speed limiter के साथ steering adjustment और ये है 12.3 इंच का Audi virtual cockpit plus instrument cluster ये दिखाएगा speed RPM outside temperature media telephone average range navigation or the information average memory driver assist navigation telephone bluetooth ये लिए मूरे सबस्राइब click ये अज़ की बनारओ साथ ये राफ knowing है आप साथ वी का हैंब ये शी येर है को है ये जाफ ये बनार ए बनाराओ कमफर्ट फुल स्कीन डिस्प्ले भी आप ले सकते हैं और आप कॉक्पिट डिस्प्ले भी चेंज कर सकते हैं RS पोर्ट डिस्प्ले आप देख रहे हैं और यह है RS पर्फॉर्मेंस डिस्प्ले पावर टॉर्क डिस्प्ले है इसमें आए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं पैट्रोल एंजिन तो यह है 2900 CC V6 Twin Turbo TFSI पैट्रोल एंजिन डारेट इंजेक्शन लेम्डा कंट्रोल नॉक कंट्रोल और इंटर कूलर के साथ 450 होर्स पावर है 600 अनम टॉर्क है जीरो से 100 की स्पीड पकड़ेगी 3.9 सेकंड्स में 250 किलिम्टर परार की टॉस स्पीड है और 12 का एवरेज मिलेगा 58 लिटर के फ्यूल टैंक्स हैं वी सेक्स ट्विंट अर्बो एंजिन है यह आरेस ट्यूंड 450 होर्स पावर और डी के बोल्ट्स तो कैसे लगी आपको और डी आरेस फाइव हमें कमेंट्स में बताइए थैंक्यू आइए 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 करिंग आइए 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 बस्क्राइब सब्सक्राइब